नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका आपके परिवार innovationstudy चैनल में। आशा करता हूं आप बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी भी बढ़िया चल रही होगी। चलिए बहुत बढ़िया सभी दोस्तों को गुड इवनिंग, सभी दोस्तों को राम राम, सभी दोस्तों को सत श्री अकाल। तो जैसा कि आप सभी को पता है, हमारी डेली क्लास रहती है शाम आठ बजे, जिसमें हम Rajasthan Police के लिए सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन कवर कर रहे हैं और उसमें हमारी 79 क्लासें कंप्लीट हो चुकी है। आज हमारी 80 नंबर क्लास रहेगी। अगर वो पीछे वाली क्लास आपने नहीं देखी है तो इस क्लास के I बटन पर उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के पीछे वाली क्लास देख लीजिएगा, या फिर आप Playlist में जाकर के कंटिन्यू सभी क्लासों को देख सकते हैं। रही बात पीडीएफ की, तो पीडीएफ मैं टेलिग्राम चैनल पे अपलोड कर रहा हूँ, उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से जाकर के टेलिग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा और प्रत्येक क्लास की पीडीएफ आपको टेलिग्राम चैनल पे ही मिलेगी। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं आज का सेशन। शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जैसे ही वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए और आप तुरंत उसका लाभ उठा सको। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, एक किग्रा द्रव्यमान के पिंड को पृथ्वी किस बल के कारण अपनी ओर खींचती है? तो वो आपका राइट आंसर होगा 9.8 न्यूटन, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भी, सेकंड क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है, किसी ग्रह के परिक्रमण काल का वर्ग उस ग्रह की सूर्य से औसत दूरी के घन के अनुक्रमानुपाती होता है। ये यहाँ पे नाम है घन, ठीक है, घन के अनुक्रमानुपाती होता है। इसे किस प्रकार से प्रदर्शित किया जा सकता है? तो केपलर का तृतीय नियम आपको याद होगा, टी स्क्वायर ए आर की क्यूब, टी स्क्वायर ए आर की क्यूब, ये केपलर का तृतीय नियम है, तीसरा नियम, ठीक है। और केपलर ने तीसरा नियम दिया था, वो आवर्त कालों का नियम दिया था अभी। अगला क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, लिफ्ट में मनुष्य का प्रत्यक्ष वजन वास्तविक वजन से कम रहता है। तो जब लिफ्ट है वो त्वरित गति से नीचे जा रही है तब उसका जो वास्तविक वजन है उससे कम वजन है वो रहता है, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। फोर नंबर क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस कथन पर गुरुत्वाकर्षण का मान सर्वाधिक होगा? तो आपका राइट आंसर होगा अंटार्कटिका के कैंप पर, यानी डी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला फाइव नंबर क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, प्रिंसिपिया संबंधित है, तो वो हो जाएगा न्यूटन से संबंधित हो जाएगा। ये एक न्यूटन की पुस्तक का नाम है जिसमें न्यूटन ने गति के तीन नियमों का उल्लेख किया था इसमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, सिक्स नंबर क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम में जी का मान क्या होता है? तो जी का मान होता है six दशमलव सिक्स सेवन इंटू टेन की पावर माइनस इलेवन न्यूटन मीटर प्रति किग्रा स्क्वायर होता है, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। ये किग्रा स्क्वायर होगा यहाँ पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सेवन नंबर क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण नियम का गणितीय रूप से किस प्रकार प्रदर्शित किया जा सकता है? तो वो हो जाएगा F बराबर होता है G into M one into M two upon में आर टू, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। ये इस प्रकार से है, G into M one into M two upon में हो जाएगा आर टू, ठीक है, आर स्क्वायर। अगला क्वेश्चन देखो भी, एट नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है, किसी उपग्रह को ग्रह के विपरीत घूमने हेतु अभिकेंद्र बल कहां से प्राप्त होता है? तो वो आपका राइट आंसर होगा ग्रह के गुरुत्वाकर्षण बल से प्राप्त होगा भी, ग्रह के गुरुत्वाकर्षण बल, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो, नाइन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, उपग्रह कहलाते हैं। तो उपग्रह है वो ग्रहों के चारों ओर चक्कर लगाने वाले आकाशीय पिंड होते हैं, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भी, टेन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक की इकाई क्या होती है? तो वो हो जाएगा न्यूटन मीटर प्रति किग्रा स्क्वायर, यानी ए ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट इलेवन नंबर क्वेश्चन देखिएगा आपके सामने है, तारे किसके चक्कर लगाते हैं अभी? तो तारे हैं वो अपनी मंदाकिनी के चक्कर लगाते हैं भी, ठीक है, अपनी मंदाकिनी के चक्कर लगाते हैं, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। वे आकाशीय पिंड जिनका अपना प्रकाश होता है तथा अपनी मंदाकिनी के केंद्र के चारों ओर परिक्रमा करते हैं, तारे कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन देखो भी, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, पृथ्वी तल से पलायन वेग कितना होता है? अब पहले आपको पता होना चाहिए पलायन वेग होता क्या है। तो पलायन वेग वह वेग होता है जिसमें कोई भी वस्तु को हम फेंकते हैं तो वो वापस पृथ्वी पर नहीं आती है, तो उस वेग को हम क्या बोलते हैं, पलायन वेग बोलते हैं। तो पृथ्वी से अगर कोई भी वस्तु है वो 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड के हिसाब से फेंकी जाती है तो वो वस्तु अब वापस पृथ्वी पे नहीं आएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी, तेरह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, गुरुत्वीय त्वरण जी का मान होता है, तो वो हो जाएगा 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण उसके वेग में परिवर्तन होता है, अर्थात त्वरण उत्पन्न होता है, जिसे हम गुरुत्वीय त्वरण बोलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, भारहीनता होती है, तो भारहीनता है वो गुरुत्वाकर्षण की शून्य कंडीशन में भारहीनता होगी, ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। जहां पे गुरुत्वाकर्षण शून्य होगा वहां पे क्या है, भारहीनता होगी, यानी भार का अनुभव नहीं होगा। अगला पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, विषुवत रेखा पर जी का मान कितना होता है, तो वो हो जाएगा न्यूनतम होगा, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा, ठीक है। विषुवत रेखा पर जी का मान न्यूनतम होता है।
अगला क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, अगर आपसे पूछ ले भी जी का मान महत्तम यानी अधिकतम कहाँ पे होता है, तो ध्रुवों पे, पृथ्वी के ध्रुवों पे जी का मान अधिकतम होता है और विषुवत रेखा पे न्यूनतम यानी कम होता है। अगला क्वेश्चन देखो भी 16 नंबर क्वेश्चन आपका सामने है। क्वेश्चन है जी किसका प्रतीक है, तो जी है वो गुरुत्वीय त्वरण का प्रतीक है, ठीक है। बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। जी है वो गुरुत्वीय त्वरण का प्रतीक है और ये कैपिटल जो जी होता है वो गुरुत्वाकर्षण बल का होता है भी, ठीक है। स्मॉल जी है वो गुरुत्वीय त्वरण का हो जाएगा। 17 नंबर क्वेश्चन देखो भी, सूर्य का सबसे निकटतम ग्रह कौन सा है, तो बुध हो जाएगा भी। सूर्य का सबसे निकटतम ग्रह बुध हो जाएगा, जो कि 88 दिन में, 88, 88 दिन में अपनी परिक्रमण काल है वो कंप्लीट करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी, नेक्स्ट 18 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है पृथ्वी के अति निकट चक्कर लगाने वाले उपग्रह का परिक्रमण काल कितना होता है, तो वो हो जाएगा 1 घंटे 24 मिनट होता है, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे लेके चलता हूं। अगला क्वेश्चन देखो भी 19 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है गुरुत्वीय त्वरण का सर्वाधिक गुरुत्वीय त्वरण नियतांक में क्या संबंध है, तो वो हो जाएगा जी बराबर क्या हो जाएगा, ये ए ऑप्शन है ना वो आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। इसको हम जी ई, गुरुत्वीय त्वरण को जी ई से रिप्रेजेंट किया जाता है, स्मॉल जी और ई से, और इक्वल होता है ये जी कैपिटल जी एम और स्मॉल ई अपॉन में होता है आर ई, कैपिटल आर और ई इसके, ठीक है। तो ये ए ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, 20 नंबर क्वेश्चन है, चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण व पृथ्वी पर गुरुत्वीय त्वरण में क्या संबंध होता है, तो ये संबंध होगा भी जो जी एम यानी चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण व पृथ्वी पर गुरुत्वीय त्वरण में क्या संबंध होता है, तो जी एम बराबर क्या होता है, जी ई अपॉन में क्या आ जाएगा, 6 आ जाएगा, जी ई अपॉन में 6 आ जाएगा। तो जी एम यानी जो चंद्रमा पे गुरुत्वीय त्वरण है वो हो जाएगा एम यानी मून, और उसके बाद में जी स्मॉल जी ई का मतलब अर्थ यानी पृथ्वी पे गुरुत्वा गुरुत्वीय त्वरण हो जाएगा और अपॉन में आ जाएगा आपका 6, ठीक है। अगला 21 नंबर क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है। क्वेश्चन है 5 मीटर प्रति सेकंड की दर से गतिशील एक कण की ऊर्जा 125 जूल है, तो उसका मास बताना आपको, उसका द्रव्यमान क्या होगा ये आपको बताना है। तो हो जाएगा 10 किग्रा, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा, ठीक है। गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा बराबर होती है 1 अपॉन में टू एम वी स्क्वायर होती है अभी, एम वी स्क्वायर होती है, तो इससे आप निकाल सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, 1 किग्रा व 10 किग्रा के पिंडों को ऊपर से नीचे समान वेग से फैलने पर दोनों में क्रमशः कितना गुरुत्वीय त्वरण होगा, तो वो हो जाएगा दोनों में समान गुरुत्वीय त्वरण होगा, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, समान अर्थात बोल सकता हूं भी नाइन दशमलव एट मीटर प्रति सेकंड, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होगा, ठीक है। तेईस नंबर क्वेश्चन देखो भी, एक खगोलीय इकाई किससे संबंधित है? तो वो हो जाएगा सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की दूरी से संबंधित हो जाएगी एक खगोलीय इकाई, बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, ग्रहों ग्रहों की गति का नियम संबंधित है तो वो हो जाएगा केपलर से संबंधित हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है 25 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, अगर पृथ्वी अपने अक्ष के चारों ओर घूमना बंद कर दे तो उसका प्रभाव कहाँ पे पड़ेगा? तो उसका प्रभाव हो जाएगा भी दिन और रात है वो समाप्त हो जाएंगे, पहली बात तो ये। दूसरी बात ये हो जाएगी सूर्य के सामने वाला भाग हमेशा दिन ही रहेगा और जो पीछे वाला भाग है वो हमेशा रात ही रहेगी। तो ऑल ऑफ these है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। 26 नंबर क्वेश्चन देखो आपके सामने है, उपग्रह को पृथ्वी तल से कितने किलोमीटर दूरी, कितने किलोमीटर दूर स्थापित किया जाता है? तो आपका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा 36,000 किलोमीटर, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भी 27 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, जब खाली ट्रक व सम, सामान से भरा हुआ ट्रक समान गति से चले तो ब्रेक द्वारा समान मंदल लगाने पर कौन सा ट्रक पहले रुकेगा? तो आपका राइट आंसर होगा खाली ट्रक है ना वो पहले रुकेगा, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। 28 नंबर क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, साथ साथ में क्लास को लाइक करते रहिएगा। जिसने भी क्लास को लाइक नहीं किया है तो एक बार क्लास को लाइक जरूर करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, ताकि सभी दोस्त जुड़े, पढ़ने और पढ़ाने का मजा आए और हमारा भी मोटिवेशन बना रहे। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जैसे ही वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए और आप तुरंत उसका लाभ उठा सको। 28 नंबर क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, पृथ्वी द्वारा किसी वस्तु पर लगाया गया गुरुत्वाकर्षण बल क्या कहलाता है? तो वो हो जाएगा भार कहलाएगा, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। ठीक है, जब अगर गुरुत्वाकर्षण बल है तो हमें कोई भी वस्तु है वो उसमें भार महसूस होगा, अगर गुरुत्वाकर्षण शून्य हो जाएगा तो कोई भी किसी भी वस्तु में हमें क्या है भार मालूम नहीं होगा। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखो भी उनतीस नंबर क्वेश्चन है, जब एक लिफ्ट ऊपर की ओर जाती है तो लिफ्ट में स्थित व्यक्ति का जो भार है वो अधिक महसूस होगा, यानी बढ़ा हुआ महसूस होगा। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। ठीक है, अगर त्वरित गति से नीचे जा रही है तो उसका भार है वो कम महसूस होगा, ये थोड़ा सा ध्यान में रखना। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो भाई तीस नंबर क्वेश्चन है, सूर्य के परिक्रमण में सबसे कम समय कौन सा ग्रह लगाता है? तो वो बुध लगाता है। भी पहले ही हम पढ़ चुके हैं, 88 दिन में अपना परिक्रमण है वो कंप्लीट कर लेता है, ठीक है। जबकि सबसे अधिक समय कौन सा लेता है अगर ये पूछे तो वरुण आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा, वरुण, ठीक है। वरुण है वो सबसे ज्यादा लेता है और बुध है वो सबसे कम लेता है। 31 नंबर क्वेश्चन देखो भी, किसी व्यक्ति का अधिकतम भार होता है तो वो सबसे ज्यादा ध्रुवों पे होता है, क्योंकि ग्रेविटेशन है वो सबसे ज्यादा ध्रुवों पे लगता है। ध्रुवों पे ग्रेविटेशन है वो ज़्यादा होता है, यानी गुरुत्वाकर्षण ज़्यादा होता है, और जो भूमध्य रेखा है या फिर विषुवत रेखा है उस पे ग्रेविटेशन का मान है वो कम होता है। अगला क्वेश्चन देखो अभी 32 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, इस्पात के गोले में पदार्थ की मात्रा उसका क्या होती है? तो उसका द्रव्यमान होता है, मास होता है, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। किसी वस्तु में उपस्थित पदार्थ के परिमाण की मूलभूत माप को ही हम क्या बोलते हैं? द्रव्यमान बोलते हैं। 33 नंबर क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, क्वेश्चन है किसी चट्टान के किनारों पर खड़ा एक आदमी एक पत्थर को किसी गति से सीधा ऊपर की ओर फेंकता है और फिर वह उस एक अन्य पत्थर को उसी गति से नीचे की ओर फेंकता है, तो उन दोनों पत्थरों की गति का रेशो ज्ञात कीजिए जब वे जमीन पर टकराते हैं। तो आपका राइट आंसर होगा उनका रेशियो वन रेशियो वन होगा भी, यानी डी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। दोनों पत्थर एक ही वेग से जमीन से टकराएंगे भी, ठीक है। अगला 34 नंबर क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, यदि किसी वस्तु को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाए तो उसका जो भार है, उसका जो द्रव्यमान है, ये यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन गलत हुआ है, ठीक है ना, उसका द्रव्यमान, ये द्रव्यमान है वो नाम यहाँ पे आएगा भी, ठीक है। उसका द्रव्यमान, उसका द्रव्यमान में क्या चेंजेज होंगे वो बताना है, तो उसका द्रव्यमान है वो उतना ही रहेगा भी, द्रव्यमान उतना ही रहेगा, लेकिन भार है वो चेंज होता रहेगा, भार कम ज्यादा होता रहेगा, द्रव्यमान चेंज नहीं होगा, ठीक है। जब किसी वस्तु को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाता है तो उसका द्रव्यमान उतना ही रहता है, लेकिन उसका भार है वो चेंज हो जाता है, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण है वो चंद्रमा पे कम होता है तो उसका भार कम हो जाएगा। 35 नंबर क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, एक समान आयतन की लकड़ी या लोहे तथा लोहे के गोले को एच ऊंचाई से एक साथ गिराया जाए तो उनमें से कौन सी वस्तु पहले गिरेगी ये आपको बताना है। तो आपका राइट आंसर होगा दोनों एक साथ, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। जब वायु का प्रतिरोध प्रभावकारी होता है तो भारी वस्तु पृथ्वी पर सबसे पहले आएगी, ये थोड़ा सा ध्यान में रखना भी, लेकिन यहाँ पे ये ऐसा कुछ बोला नहीं गया है। 36 नंबर क्वेश्चन देखो भी, तुल्यकारी उपग्रह की परिक्रमण अवधि कितनी होती है? तो वो 24 घंटे की होती है, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। 37 नंबर क्वेश्चन देखो भी, यदि एक लड़के का पृथ्वी यदि एक लड़के का पृथ्वी पर भार 60 किग्रा है तो चंद्रमा पे कितना होगा? तो आपका राइट आंसर होगा वो हो जाएगा 10 किग्रा होगा भी, यानी वन बाई सिक्स होता है उसका, तो 10 किग्रा हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो भी 38 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। यदि पृथ्वी की त्रिज्या को 1% घटा दिया जाए तो ग्रेविटेशन गुरुत्वीय त्वरण का मान बढ़ेगा, घटेगा, या फिर पहले बढ़ेगा फिर घटेगा, या फिर अपरिवर्तित रहेगा, तो बढ़ जाएगा भी, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भी उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक ने न्यूटन से पूर्व ही बता दिया था कि सभी वस्तुएं पृथ्वी की ओर आकर्षित होती है? तो वो ब्रह्मगुप्त ने बताया था, यानी डी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। उन्होंने गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत का प्रतिपादन पहले ही बता दिया था भी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो भाई 40 नंबर क्वेश्चन है, यदि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अचानक लुप्त हो जाए तो इसका परिणाम क्या होगा? तो इसका परिणाम हो जाएगा भी वस्तु का भार है वो शून्य हो जाएगा, परंतु द्रव्यमान है वो वही रहेगा, यानी डी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। आपको पता है भी द्रव्यमान हमेशा वही रहता है, लेकिन भार है वो चेंज होता रहता है ग्रेविटेशन के कारण। इकतालीस नंबर क्वेश्चन देखो भी, पृथ्वी द्वारा अपने अक्ष के चारों ओर घूमना किस प्रकार की गति का एक एग्जाम्पल है? तो वो हो जाएगा घूर्णन गति का एक एग्जाम्पल हो जाएगा, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अब घूर्णन गति होती कौन सी है? जब कोई वस्तु अपने अक्ष के चारों ओर वर्ताकार घूमती है तो उसे हम घूर्णन गति बोलते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, कार्य क्या है? तो कार्य एक अदिश राशि है, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। ठीक है, W बराबर क्या होता है? कार्य को W से डिनोट करते हैं, W बराबर होता है F D, F D, F dot D होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो भी, डी डिस्प्लेसमेंट होगा या फिर और एफ यहाँ पे फोर्स होगा। ठीक है, डिस्प्लेसमेंट यानी विस्थापन और एफ फोर्स यानी बल, बल और विस्थापन का गुणनफल होता है डब्ल्यू। अगला क्वेश्चन देखो भाई 43 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है। तो अर्ग बराबर कितना होता है? एक अर्ग बराबर कितना होता है? तो टेन की पावर माइनस सात जूल होता है। ये पहले वाला ही गलत है, अभी पहले वाला है वो सही सुमेलित नहीं है। टेन की पावर माइनस सात जूल होता है। ठीक है, देन उसके बाद में बात करते हैं इलेक्ट्रॉन वोल्ट की। इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर कितना होता है? तो वन दशमलव सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस उन्नीस जूल एकदम सही है। कैलोरी में एक कैलोरी बराबर कितना होता है? तो एक कैलोरी बराबर फोर दशमलव वन एट सिक्स जूल होता है, एकदम सही है। देन उसके बाद में किलोवाट घंटा बराबर कितना होता है? तो थ्री दशमलव सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स जूल होती है, एकदम सही है। अगला क्वेश्चन देखो भी, कार्य होता है तो कार्य है वो धनात्मक भी होगा और ऋणात्मक भी होगा, तो ए और बी दोनों, यानी सी ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन देखो अभी 45 नंबर क्वेश्चन है, कार्य की विमा आपको बतानी है, कार्य की विमा क्या होती है, तो हो जाएगा M one L two T minus two, यानी ए ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा, ठीक है। और याद रखना कार्य का एसआई मात्रक है वो जूल होता है भी। अगला क्वेश्चन देखो भी, कार्य करने की दर को हम क्या बोलते हैं, तो शक्ति बोलते हैं, पावर बोलते हैं, जिसे पी से रिप्रेजेंट किया जाता है। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है 47 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, ताक्षणिक शक्ति को किस प्रकार से व्यक्त किया जा सकता है, तो आपका राइट आंसर होगा P बराबर होता है एफ वी, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा, ठीक है। वी यहाँ पे ताक्षणिक वेग हो जाएगा और F है वो यहाँ पे फोर्स हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, नेक्स्ट 48 नंबर क्वेश्चन है, शक्ति का मात्रक आपको बताना है क्या है, तो हो जाएगा शक्ति का मात्रक हो जाएगा वाट, यानी डी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, क्वेश्चन है एक अश्व शक्ति बराबर क्या होते हैं, तो 746 वोट होता है, ठीक है, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगर आपसे पूछ ले भी शक्ति का मात्रक एक बहुत पुराना मात्रक होता है अश्व शक्ति, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, पचास नंबर क्वेश्चन देखिए, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, वन किलोग्राम घंटा किसके बराबर होता है, तो अभी पढ़ के आए हैं पीछे, ठीक है ना, अगर आपने सही ढंग से क्वेश्चन पढ़े हैं तो थ्री दशमलव सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स जूल होता है, ठीक है। एक किलो वोट घंटा एक के डब्ल्यू एच बराबर होता है वन यूनिट, और इसे हम बोलते हैं थ्री दशमलव सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स जूल, ठीक है। तो ए ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आज की क्लास में हमने 50 क्वेश्चन कवर किए हैं, सभी क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। अगर फिर भी कोई भी क्वेश्चन में आपको डाउट लगती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें, आपके डाउट को क्लियर किया जाएगा। क्लास पसंद आई है तो दिल से लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ में, ताकि सभी दोस्त जुड़े, पढ़ने और पढ़ाने का मजा आए और हमारा भी मोटिवेशन बना रहे। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जैसे ही वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए और आप तुरंत उसका लाभ उठा सको। तो आज की क्लास में इतना ही फ्रेंड्स, मिलेंगे हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।